जिले में 6 सितंबर को अलसुबह 8 बजे बहरोड़ थाने में फायरिंग कर मोस्ट वांटेड पपला उर्फ विक्रम गुर्जर को भगा ले जाने की वारदात ने अलवर पुलिस की कार्यशैली पर सवाल खड़े कर दिए हैं। घटना के दिन हुई प्रत्येक जानकारी की तस्दीक के लिए गिरफ्त में आए 50-50 हजार रुपए के तेरह इनामी बदमाशों को लेकर पुलिस रविवार दोपहर को बहरोड़ के बाजार से लेकर गुजरी।
इस बीच पुलिस अफसर बदमाशों से अहम जानकारी जुटाते रहे। वहीं बदमाशों की सड़क पर परेड देख आमजन का कानून व्यवस्था पर फिर से भरोसा बढ़ता नजर आया। वे मोबाइल फोन से वीडियो फोटो बनाते रहे, जो कि सोशल मीडिया पर वायरल हो गए। दरअसल 6 सितंबर को हुई फायरिंग की वारदात में शामिल 50-50 हजार के इनामी तेरह बदमाशों को लेकर एसओजी की टीम और पुलिस के अधिकारी रविवार को बहरोड़ पहुंचे।